Achievers IQ Education में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हमारी चर्चा का विषय है यूएसए का लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड 2020। आइए जानते हैं यह वर्ष 2020 के लिए किसे और उनके किस योगदान के लिए प्रदान किया गया है। आइए जानते हैं लीजन ऑफ मेरिट 2020 से जुड़े हुए कुछ प्रमुख तथ्यों के बारे में। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका ने भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्रियों को लीजन ऑफ मेरिट से सम्मानित किया है। ये सभी चार देश वर्ष 2017 से क्वाड समूह को उपयोगी बनाए रखने में महत्वपूर्ण हैं। क्वाड समूह इंडो पैसिफिक रणनीति का एक हिस्सा है और इसका उद्देश्य इस क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभुत्व का मुकाबला करना है। आइए जानते हैं पुरस्कार के संबंध में कुछ प्रमुख बिंदुओं के बारे में। यूएसए के सर्वोच्च सैन्य चिन्हों में से एक इस पुरस्कार की स्थापना वर्ष 1942 में पूर्व राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट द्वारा की गई थी। यह पुरस्कार यूएसए के सशस्त्र बलों के सदस्यों और विदेशी यानी गैर यूएसए सशस्त्र बलों के सदस्यों के साथ साथ कभी-कभी राज्य या सरकार के प्रमुखों को भी प्रदान किया जाता है। यह पुरस्कार विदेशियों को निम्नलिखित चार श्रेणियों में प्रदान किया जाता है, जिनमें कि मुख्य कमांडर, कमांडर, अधिकारी और सेनापति शामिल हैं। पूर्व में यह पुरस्कार दो भारतीयों को प्रदान किया गया है, जिनमें कि वर्ष 1950 में फील्ड मार्शल के एम करियप्पा और वर्ष 1955 में जनरल एस एम श्रीनागेश को प्रदान किया गया था। आइए जानते हैं वर्तमान में पुरस्कार प्राप्तकर्ता से जुड़े हुए कुछ प्रमुख बिंदुओं के बारे में। भारतीय प्रधानमंत्री को यह पुरस्कार भारत अमेरिकी संबंधों को आगे बढ़ाने में उनकी भूमिका के लिए दिया गया है। यह पुरस्कार भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय संबंधों को बेहतर बनाने के प्रयासों को मान्यता देता है, जो भारत अमेरिकी सामरिक साझेदारी के संबंधों में परिलक्षित होता है। ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री को वैश्विक चुनौतियों को संबोधित करने और सामूहिक सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। जापानी प्रधानमंत्री को स्वतंत्र और खुले इंडो पैसिफिक के लिए नेतृत्व और दृष्टिकोण प्रदान करने हेतु यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। ध्यान रखने योग्य बात यह है कि यह पुरस्कार जापान के वर्तमान प्रधानमंत्री को न देकर भूतपूर्व प्रधानमंत्री शिंजो अबे को प्रदान किया गया है। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारियाँ यूजफुल लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट जरूर करें। Thank you and thanks for listening.